पूरे देश में जहां एक तरफ जो आंकड़े बताते हैं कि 8% आबादी इस देश की ऐसी है जो चार पहिया वाहन पर घूम रही है। जी हाँ, यानी फोर व्हीलर जिसे कहते हैं, कार जिसे कहते हैं। लेकिन जब ये आंकड़े आप बिहार के देखेंगे तो पता चलेगा कि मात्र शून्य दशमलव एक एक प्रतिशत बिहारी ही ऐसे हैं जो चार पहिया अफोर्ड कर पा रहे हैं, मतलब जो कार पर घूम पा रहे हैं, जो गाड़ी चला पा रहे हैं। इसके बाद दो पहियों का आंकड़ा भी उतना ही भयावह है बिहार को लेकर। देखिए, जो जातीय जनगणना की रिपोर्ट आई है उसमें सिर्फ जातियों की आबादी ही नहीं, जो आर्थिक सर्वे हुआ है उसमें सत्रह सवाल पूछे गए हैं, जिसमें एक सवाल ये भी था कि उनके घर में कितने गाड़ी है यानी वाहन है, दो पहिया, तीन पहिया, चार पहिया या फिर जो बड़ा व्हीकल होता है वो, इन, इन तमाम आंकड़ों पर सवाल पूछे गए थे। और उसके रिपोर्ट जब सार्वजनिक की गई है तो ये पता चला है कि पंचानवे प्रतिशत बिहारी ऐसे हैं, जी हाँ, 95% बिहारी ऐसे हैं जिनके पास कोई भी किसी भी साधन का व्हीकल नहीं है, यानी वाहन नहीं है। तो आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कि बिहार की क्या स्थिति है। तेरह करोड़ से अधिक की आबादी है और इनमें पंचानवे प्रतिशत बिहारी ऐसे हैं जिनके पास कोई भी गाड़ी नहीं है। देखिए, भारत में वाहन स्वामित्व की स्थिति एक जटिल और बहुआयामी समस्या है। यह सामाजिक, आर्थिक, भौगोलिक और राजनीतिक कारकों से प्रभावित होती है। और बिहार एक ऐसा राज्य है जहां पर जो आंकड़े बता रहे हैं, बिहार सरकार ने खुद इसका सर्वे कराया कि पंचानवे प्रतिशत लोगों के पास किसी भी तरह का कोई भी जो व्हीकल होता है वो नहीं है। अब देखिए, बिहार की कुल आबादी जो बताई गई है इस रिपोर्ट में वह करीब तेरह दशमलव शून्य सात करोड़ है, जिसमें मात्र शून्य दशमलव एक एक करोड़ आबादी ऐसी है जिसके पास आ, कार है, यानी पाँच लाख बहत्तर हजार। तेरह करोड़ से अधिक की आबादी वाले राज्य बिहार में मात्र पाँच लाख बहत्तर हजार लोग ऐसे हैं जो चार पहिया पे घूम रहे हैं। वहीं अगर बाइक या स्कूटी की हम बात करें, यानी दो पहिया वाहन की बात करें, तो उनकी आबादी करीब करीब उनचास लाख अड़सठ हजार, जी हाँ, उनचास लाख अड़सठ हजार लोग ऐसे हैं जिनके पास बाइक या स्कूटी है। अब बिहार की तेरह दशमलव शून्य सात करोड़ की आबादी में बारह दशमलव चार आठ करोड़ लोगों के पास किसी भी तरह का कोई वाहन नहीं है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि सामान्य जातियों में दो दशमलव शून्य एक करोड़ लोग ऐसे हैं जिनके में से केवल ग्यारह दशमलव नौ नौ लाख लोगों के पास ही वाहन है। मतलब अब समझिए कि जो दो करोड़ ग्यारह लाख सवर्ण जाति के लोग हैं बिहार में आबादी के अनुसार, उनमें भी दो करोड़ ग्यारह लाख, उनमें भी आप मात्र बारह लाख लोग ऐसे हैं जिनके पास वाहन है, जबकि देश के आंकड़े कुछ अलग हैं। देश में करीब आठ प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो चार पहिया पर घूम रहे हैं। अब देखिए, भारत में वाहन स्वामित्व की स्थिति दुनिया के अन्य देशों की तुलना में खराब है। पिछले साल स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय सर्वे में पाया था कि भारत में 12 घरों में सिर्फ एक घर में ही कार है और वो राज्य जहां पर सबसे अधिक व्हीकल पाए जाते हैं वो गोवा है। गोवा प्रति घर के हिसाब से कार रखने के मामले में देश में सबसे आगे है। वहीं देखा जाए तो दोपहिया वाहनों में को रखने में भारतीय लोगों की रैंकिंग बेहतर है। भारत में औसतन 50 प्रतिशत परिवार ऐसे हैं, पूरे देश की बात हम कर रहे हैं, 50 प्रतिशत परिवार ऐसे हैं जिनके पास दो पहिया वाहन तो कम से कम है ही। लेकिन बिहार में तेरह करोड़ की आबादी में मात्र तीन प्रतिशत आबादी ऐसी है जिनके पास दो पहिया वाहन है। तो आप खुद अंदाजा लगाइए कि पूरे देश में पचास प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो दो पहिया पर घूम रहे हैं, लेकिन बिहार में वो आंकड़ा जो है वो महज तीन प्रतिशत पर आकर समाप्त हो जाता है। अब सवाल उठता है कि इसके पीछे क्या कारण हो सकता है, क्यों बिहारी इस मामले में भी इतने पिछड़ते हुए दिख रहे हैं। सबसे पहला कारण तो यही आप समझिए कि बिहार एक गरीब राज्य है, एक पिछड़ा राज्य है, और सिर्फ यही एक कारण नहीं है, एक बड़ा कारण यह भी है कि प्रति व्यक्ति आय जो है, पर कैपिटा इनकम बिहार का बेहद खराब है। मतलब एक महीने में, अब तो खुद सरकार ये आंकड़ा बता रही है कि छः हज़ार से कम कमाने वाले बिहारियों की संख्या चौंतीस प्रतिशत के आसपास है और दस हज़ार से कम कमाने वाले बिहारियों की संख्या बिहार में चौंसठ प्रतिशत से कम है। मतलब दो तिहाई बिहारी ऐसे हैं जो रोजाना ढाई से तीन सौ रुपये कमा पा रहे हैं। तो ये तो पहला कारण हो गया। दूसरा कारण जो एक औसतन कारण माना जाएगा कि सार्वजनिक परिवहन का अच्छा नेटवर्क है। बिहार में बस, ट्रक, ऑटो रिक्शा ये इजीली अवेलेबल है, मतलब आसानी से मिल जाते हैं, जिस कारण लोग दो पहिया या चार पहिया खरीदने से शायद परहेज करते होंगे। और तीसरा कारण यह है सड़कों की खराब स्थिति। यह भी एक बेहद बड़ा कारण माना जाता है किसी भी राज्य में। अगर अब गाड़ियां कम बिक रही हैं, व्हीकल कम बिक रहे हैं, तो ये भी एक बड़ा कारण माना जाता है कि सड़क वहाँ के खराब होंगे। इसके साथ ही साथ जाम की समस्या सबसे अधिक पटना में देखने को मिलती है। मुजफ्फरपुर आप चले जाइए, आप गया चले जाइए, आप पूर्णिया चले जाइए, कहीं भी जो मुख्यालय है जिला का, वहाँ पर जाम की समस्या बेहद ख़राब है। रोड का जो चौड़ाई होता है वो कम है, इसके अलावा रोड की स्थिति खराब है, तो ये भी एक बड़ा कारण माना जाता है। तो ये तीन कारण समझ में आते हैं जिसके कारण बिहार में गाड़ियाँ कम बिकती हैं, चाहे दो पहिया हो या फिर चार पहिया। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।